Hello friends, welcome to Yes Academy. आज हम depreciation का एक नया कंसेप्ट देखने जा रहे हैं, बहुत ध्यान से देखेंगे और समझेंगे। इस कंसेप्ट का नाम है, आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, प्रोविजन फॉर Depreciation. देखिए, depreciation चार्ज करने के मतलब depreciation की अकाउंटिंग करने के दो तरीके होते हैं। एक जो अभी तक आपने देखा है, जिस तरीके से हम depreciation करते आ रहे हैं, और दूसरा है प्रोविजन फॉर Depreciation. ये अकाउंट ओपन जब हम करेंगे तो हमारा अकाउंटिंग करने का तरीका बदल जाएगा। इसको आपको समझना है, एक चेंज है यहाँ पे। इस चेंज को आपने समझ लिया मतलब आपको प्रोविजन फॉर Depreciation समझ में आ जाएगा। ठीक है, अभी तक हम क्या कर रहे थे पहले उस पर बात कर लेते हैं। हमने एक मशीनरी खरीदी, मान लो दस हजार रुपए की, ठीक है, इस पे टेन परसेंट एस एल एम हमको चार्ज करना है स्ट्रेट लाइन मेथड के हिसाब से पर एनम। अब दस हजार की मशीनरी, साल खत्म हुआ, एक हजार रुपये depreciation मशीन में से घटा दिया। ऐसे ही करते हैं, depreciation घटाने के बाद कीमत बचेगी नौ हजार। अगले साल फिर से एक हजार घटाया, कीमत हो गई आठ हजार, फिर से घटाया, कीमत हो गई सात हजार। जैसे जैसे साल के एंड में हम पहुंचते हैं, बार बार हम क्या करते हैं, depreciation घटा देते हैं, बराबर है। अगर इसकी जनरल एंट्री देखी जाए तो हम क्या करते हैं, at the end of year depreciation to machinery, depreciation to machinery, depreciation to machinery, ऐसे ही करते रहे, करते रहेंगे, है ना। और ये जो depreciation है, एक चीज और मैं आपको बता देता हूं, हालांकि हमने फाइनल अकाउंट्स अभी तक पढ़ा नहीं है, मगर मैं आपको बता देता हूं कि जो भी एक्सपेंसेस होते हैं ना, वो या तो ट्रेडिंग में जाते हैं या पी एंड एल में जाते हैं। ट्रेडिंग अकाउंट बनाते हैं हम, आगे चल के आप देखेंगे, और प्रॉफिट एंड लॉस भी एक अकाउंट बनाते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हम बनाते हैं जिससे कि हम नेट प्रॉफिट कैलकुलेट करते हैं। तो ये जो depreciation है ये भी क्या है, एक्सपेंस है, नॉन कैश एक्सपेंडिचर है, इसे भी हम प्रॉफिट एंड लॉस में भेज देते हैं। ठीक है, तो देखा जाए तो मैं आपको एक बात बता देता हूं कि एंट्री होती क्या है, क्योंकि आपने मशीनरी अकाउंट तो देखा है, है ना। तो हम बेसिकली जो एंट्री करते हैं वो कुछ इस प्रकार की होती है। मान लीजिए एक हज़ार रुपये हमने depreciation किया, depreciation account debit to machinery, ठीक है, मान लो एक हज़ार रुपये घटाया, ठीक है, मशीनरी में से घट गया।
और क्योंकि जब आपने मशीनरी खरीदी थी तो आपने कुछ इस प्रकार से मशीनरी को डेबिट किया होगा, मशीनरी टू कैश। जब भी कोई एसेट आता है तो डेबिट करते हैं, जाता है तो क्रेडिट करते हैं। तो ये एसेट आपका जब आया तो हमने डेबिट किया, अभी कम हो रहा है तो हम उसको क्या कर रहे हैं, क्रेडिट कर रहे हैं, बराबर है ना, कोई दिक्कत है नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। ये डेप्रिसिएशन जो है ये at the end of year कहाँ भेज दिया जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। सारे एक्सपेंसेस का यही हश्र होता है। At the end of year इन्हें या तो ट्रेडिंग में भेज दिया जाता है या पी एंड एल में भेज दिया जाता है, तो वैसा ही इसके साथ भी किया जाएगा। तो profit and loss account debit to depreciation, expenses को भेज के खत्म कर दिया जाता है, है ना। ये डेप्रिसिएशन डेबिट किया, डेप्रिसिएशन क्रेडिट किया, डेप्रिसिएशन भी खत्म हो गया, है ना। इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये आपको जर्नल एंट्री में बता रहा हूं, ये आपका प्रोसेस ऐसे ही चलता रहेगा, अगले साल भी आप यही करेंगे, ठीक है। तो ये सिंपल केस में, ये सिंपल केस की जर्नल एंट्रीज है, ठीक है। इसको आपको नोट डाउन करना है तो नोट डाउन कर लीजिए। ये मशीनरी खरीदी, है ना, ये डेप्रिसिएशन किया, ये डेप्रिसिएशन को पी एंड एल में ट्रांसफर किया, क्लियर है, ठीक है। अब ये तो हो गया सिंपल केस, मगर सिंपल केस तो हम जानते हैं, उसके जो लेजर्स हैं वो भी हमको बनाते आते हैं, मशीनरी अकाउंट कैसे बनाते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं है। डेप्रिसिएशन अकाउंट भी यदि बोला जाए, अभी तक बोला नहीं गया है, मगर डेप्रिसिएशन अकाउंट भी बोला जाए तो depreciation account is really very very easy, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देख लो इधर हम क्या करते हैं, ये डेप्रिसिएशन अकाउंट बनाए। लेजर भाई कहाँ से बनता है, पोस्टिंग करना है और क्या करना है। ये डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट है तो डेबिट में लिख देंगे, क्या लिख देंगे, टू मशीन, कितना, वन थाउजेंड, ठीक है, ये किया। फिर ये क्या है, डेप्रिसिएशन क्रेडिट है, बाय ऑपोजिट में क्या है, पी एंड एल, तो पी एंड एल में लिख दिया कितना, वन थाउजेंड, ये खत्म। अगले साल भी यही होगा, टू मशीन वन थाउजेंड, फिर बाय पी एंड एल वन थाउजेंड, ये सिलसिला चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा। डेप्रिसिएशन करते हैं, पी एंड एल में ट्रांसफर कर देते हैं, खत्म कहानी। ये आपका सिंपल मेथड है, ठीक है। इसको आप नोट डाउन कर लो। जर्नल एंट्रीज इस प्रकार से बनाते हैं, मशीनरी अकाउंट कैसे बनाते हैं वो मैं आपको बता चुका हूं, और डेप्रिसिएशन अकाउंट भी बड़ा सिंपल है। डेप्रिसिएशन अकाउंट इसीलिए नहीं पूछते हैं क्योंकि उसमें कुछ करने का है नहीं, डेबिट किया, क्रेडिट किया, खत्म, डेबिट किया, क्रेडिट किया, खत्म, इसमें क्या करेंगे, ठीक है। मगर फिर भी आपके नॉलेज में होना चाहिए, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, आप नोट डाउन इसको कर लो। अब ध्यान देना है आपको प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन पे कि भैया इसको कैसे किया जाता है, what is the change, what is the change we have to understand. हम डेप्रिसिएशन मशीनरी में से घटाते हैं, घटाते हैं नहीं घटाते हैं, कब घटाते हैं, at the end of year, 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 ऐसे घटाते हैं ना। मगर in case of provision for the depreciation हम मशीनरी में से डेप्रिसिएशन नहीं घटाएंगे।
तो मतलब सर हम डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं करेंगे? नहीं बेटा, मैंने ऐसा बोला ही नहीं। मैंने ऐसा कब बोला कि डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं करेंगे? बेटा डेप्रिसिएशन जैसे चार्ज करते हैं वैसा ही चार्ज करेंगे, जैसे पी एंड एल में भेजते थे वैसे ही पी एंड एल में भेजेंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। मैं कह रहा हूँ मशीनरी में से नहीं घटाएँगे। सर नहीं समझ में आया। बेटा आप क्या एंट्री करते हो मेरे को बताओ। सर हम एंट्री करते हैं डेप्रिसिएशन टू मशीनरी, डेप्रिसिएशन को डेबिट करते हैं, मशीनरी को क्रेडिट करते हैं। बस बेटा मैं यही कहना चाह रहा हूं कि मशीनरी में से नहीं घटाएंगे। जब मैं कहता हूं मशीनरी में से नहीं घटाएंगे, इसका मतलब है मशीनरी को क्रेडिट नहीं करेंगे। नहीं समझ में आया सर। बेटा मैं कह रहा हूं हर साल, हर साल at the end of year आप क्या करते हो, आप डेप्रिसिएशन मशीनरी में से घटा देते हो। मैं कह रहा हूं हर साल अब नहीं करेंगे इन केस ऑफ प्रोविजन। तो फिर सर क्या करेंगे? बेटा देखो, प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन में बड़ा सिंपल सा लॉजिक आपको दिमाग में रखना है। क्या दिमाग में रखना है मैं आपको बता रहा हूं। आप डेप्रिसिएशन इकट्ठा घटाएंगे। क्या कहा मैंने? इकट्ठा मतलब एक साथ, मतलब लमसम, मतलब बेटा कितने मेरे से आप सिनोनिम्स पूछोगे। मैं कह रहा हूं कि डेप्रिसिएशन हम थोड़ा थोड़ा घटाते ना, वैसे आमतौर पे हर साल के एंड में थोड़ा, फिर एक हजार, फिर एक हजार। अभी ऐसा नहीं, अब भी जितना भी डेप्रिसिएशन होगा ना सारा का सारा इकट्ठा मशीनरी में से घटाएंगे। सर कैसे? बेटा देखो, डेप्रिसिएशन हर साल चार्ज जरूर करेंगे मगर मशीनरी में से नहीं घटाएंगे। मतलब हम क्या करेंगे, अगेन एग्जाम्पल लेते हैं, दस हजार की मशीनरी है, टेन परसेंट डेप्रिसिएशन एस एल एम है ना, with provision for depreciation account. तो अब क्या करेंगे, सबसे पहले मशीनरी खरीदी, तो मशीनरी टू बोलो कैश, कितना बोलो दस हजार सर, ये लो दस हजार, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, हम यहाँ लिखेंगे at the end of year, है ना, साल खत्म हो रहा है तो क्या करते हैं बोलो डेप्रिसिएशन, तो डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट टू। अब टू में क्या आएगा, क्या टू में मशीनरी आएगा? मशीनरी नहीं आएगा बेटा, मैंने बताया ना मशीनरी में से नहीं घटाना। डेप्रिसिएशन चार्ज जरूर करेंगे मगर मशीनरी में से इकट्ठा घटाएंगे। इकट्ठा मतलब जब मशीनरी बेचेंगे तभी घटाएंगे, नहीं बेचेंगे तो नहीं घटाएंगे।
जब मशीनरी खत्म हो जाएगी या तो कबाड़ में बेचोगे, जैसे भी बेचोगे, तब आप उसका डेप्रिसिएशन घटाओगे। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इस डेप्रिसिएशन को बेटा इकट्ठा करते जाओ। किसमें इकट्ठा करते जाएं सर? ये इसमें प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन 1000, आपको इसमें इकट्ठा करना है और इकट्ठा करते जाओ करते जाओ, और जब कर लोगे तो फिर मशीनरी में से घटा देना इकट्ठा। सर नहीं समझ में आया सर, बेटा आएगा ना, अभी अपन ने पूरा किया कहाँ है, अभी ध्यान दो। ये पहले साल की बात कर रहे हैं मान लो, है ना। मैं कहता हूं चलो यहाँ पे क्वेश्चन और आगे हम लिखते हैं, at the end of third year, है ना, machine was sold for 6500, ठीक है। तो ये पहले हमने खरीदी है 10,000 की, ठीक है। ये फर्स्ट ईयर के एंड में क्या किया, ये हमने डेप्रिसिएशन चार्ज तो किया मगर कहाँ भेज दिया, प्रोविजन अकाउंट में, ठीक है। अभी क्या करेंगे, इस डेप्रिसिएशन को बेटा प्रॉफिट एंड लॉस में, जैसे हमेशा करते हैं, टू डेप्रिसिएशन, मतलब आपका डेप्रिसिएशन अकाउंट खत्म। ये 1000, ये 1000, ठीक है। आई बात समझ में? क्या किया मैंने, ये मशीनरी खरीदी, ये डेप्रिसिएशन किया, डेप्रिसिएशन को कहाँ ट्रांसफर किया, कहाँ, प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन, मतलब हम we are what we are doing, we are accumulating, accumulating what बेटा, accumulating the depreciation in which account, we are accumulating depreciation in provision for depreciation account, ठीक है। तो ये फिर उसके बाद डेप्रिसिएशन यहाँ हमने पी एंड एल में, क्योंकि वो एक्सपेंस है, एक्सपेंस आपको लिखना है, आपको सही प्रॉफिट जानना है ना, तो आपको एक्सपेंस को पी एंड एल में लिखना पड़ेगा, तो हमने लिख भी दिया। मगर हम अभी तक क्या करते थे, हम यहाँ पे मशीनरी लिखते थे, मशीनरी नहीं लिखना है, केवल मशीनरी की जगह क्या आ गया, प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन, बस ये चेंज है, ये चेंज है, क्योंकि हम मशीनरी में से हर साल नहीं घटाएंगे। डेप्रिसिएशन चार्ज जरूर किया, घटाया नहीं, ठीक है बेटा। इतना इसलिए एक्सप्लेन कर रहा हूं कि क्लियर हो जाए आपको, दोबारा कभी प्रोविजन आपको परेशान ना करे, इतना क्लियर कर लें हम। ये बेटा फर्स्ट ईयर के एंड में है ना, एंड ऑफ फर्स्ट ईयर, ठीक है। फिर आ जाते हैं बेटा एंड ऑफ सेकेंड ईयर।
दूसरे साल के अंत में फिर से क्या होता है बेटा, Depreciation ही होता है, और क्या होता है, Depreciation अकाउंट डेबिट, बोलो टू प्रोविजन फॉर Depreciation, एक हजार, एक हजार बराबर। अभी क्या करना है, profit and loss account debit, वही चलेगा, टू Depreciation एक हजार, एक हजार, ठीक है। फिर एंड ऑफ थर्ड ईयर यही चलता रहेगा, है ना। अभी एंड ऑफ थर्ड ईयर में क्या हो रहा है, हम मशीन बेच रहे हैं, मगर आपका प्रोसेस वही चलेगा, depreciation to provision for depreciation, ठीक है, कितना, एक हजार, एक हजार, ठीक है। Profit and loss account debit to depreciation एक हजार, एक हजार। अभी मालूम है क्या हुआ है, देखो आपको मैं एक चीज बताता हूं। आप वही प्रोसेस कर रहे हैं, केवल एक छोटा सा परिवर्तन लेके आ रहे हैं कि हम मशीनरी अकाउंट नहीं लिख रहे हैं, मशीनरी की जगह प्रोविजन फॉर Depreciation अकाउंट लिख रहे हैं। अभी तक मशीनरी में से नहीं घटाया, मगर मैंने कहा आपको कि हम घटाएंगे, ये नहीं बोल रहा हूं नहीं घटाएंगे, हम इकट्ठा घटाएंगे। कब घटाएंगे? At the time of sale घटाएंगे। तो क्या सेल का टाइम आ गया है? बिल्कुल आ गया है सेल का टाइम। अब हमको घटाना पड़ेगा, सेल का वक्त आ चुका है, सेल का वक्त आ चुका है, हमको अब घटाना पड़ेगा। तो कैसे घटाएंगे सर? बेटा देखो, अभी आपने Depreciation इकट्ठा करते गए हैं। देखो क्या किया आपने, ये प्रोविजन फॉर Depreciation नाम का एक अकाउंट है, इसका दूसरा नाम है एक्यूमुलेटेड Depreciation। आप उसमें जमा करते जा रहे हो, ये एक हजार जमा किया पहले, फिर एक और जमा किया, कितने हो गए दो हजार, एक हजार और जमा किया, कितने हो गए तीन हजार। तो तीन हजार आपके प्रोविजन फॉर Depreciation में क्या हो गए हैं, जमा हो गए हैं। आप डालते गए हो, डालते गए, पहले साल का भर दिया उसमें, फिर दूसरे साल का फिर भर दिया, फिर तीसरे साल का फिर भर दिया, है ना। अब at the time of sale it is time to deduct the depreciation, accumulated depreciation from the machinery. थोड़ा थोड़ा नहीं चलेगा, इकट्ठा चलेगा। तो अभी क्या करेंगे बोलो बेटा, ये हम अब पूरा का पूरा घटाएंगे, ये समय आ गया है। अब हम यहाँ पे कर लिखेंगे provision for depreciation to machinery, कितना, तीन हजार, क्योंकि आपके पास कितना प्रोविजन हो चुका है, तीन हजार हो चुका है। तो ये तीन हजार रुपए इकट्ठा मशीनरी में से घटा रहा हूं। जब प्रोविजन फॉर Depreciation रहेगा ना, तो हम क्या करेंगे, इकट्ठा घटाएंगे। इकट्ठा किसमें रखा हुआ है, इसमें रखा हुआ है।
जब हम प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन नहीं करते हैं तो डेप्रिसिएशन में से ही घटाते हैं, हर साल depreciation to machinery, depreciation to machinery. अब ऐसा नहीं चलेगा, अब कैसा चलेगा? Provision for depreciation to machinery कब करेंगे? At the time of sale, ठीक है। फिर उसके बाद आपने बेच दिया तो cash account debit to machinery. अभी देखो दस हजार की मशीनरी थी, तीन हजार का डेप्रिसिएशन हो गया, कीमत कितनी बची? सेवन थाउजेंड। आप बेच रहे हैं कितने में? छः हजार पाँच सौ में से, तो आपका नुकसान हुआ कि फायदा? सर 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 ये तो नुकसान, तो बेटा कैश आया छः हजार पाँच सौ। जब नुकसान होता है ना तो प्रॉफिट एंड लॉस को डेबिट किया जाता है जर्नल एंट्री में। जर्नल एंट्री में क्या किया जाता है? डेबिट किया जाता है। अभी सब पता चल जाएगा आपको। और यहाँ पे मशीन आपकी गई सात हज़ार की, छः हज़ार पाँच सौ आया, पाँच सौ का हुआ लॉस। हो सकता है कि एक आध दो चीज़ आपको नहीं समझ में आई होगी, आपको सब समझ में आ जाएगा, बस you have to stay focus, ठीक है। मैं इसलिए आराम से बार बार चीज़ों को रिपीट भी कर रहा हूँ, डिटेल में बता रहा हूँ सब कुछ आपको। ये मैंने अभी आपको केवल और केवल जनरल एंट्रीज बताई हैं, है ना। अब एक बार एक काम करते हैं, मैं आपको ये प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट भी बना के बताता हूँ। प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट, और ये आ जाता है डेप्रिसिएशन, ठीक है। अभी क्या करते हैं, end of first year, end of first year क्या करते हैं हम, डेप्रिसिएशन करते हैं, है ना। तो डेप्रिसिएशन ये एंड ऑफ फर्स्ट ईयर, ठीक है, इधर भी मैं लिख देता हूँ एंड ऑफ फर्स्ट ईयर, यहाँ पे भी लिख देता हूँ मैं एंड ऑफ फर्स्ट ईयर, ठीक है। ध्यान देना अच्छे से, आप एंट्री क्या कर रहे हो, depreciation account debit, depreciation account debit तो डेबिट होगा, डेबिट में क्या लिखेंगे, टू प्रोविजन, ठीक है। डेप्रिसिएशन में क्या लिखेंगे, to provision, to provision, end of first year कितना, एक हजार, ठीक है। फिर क्या कर रहे हैं, दूसरी एंट्री देखो, डेप्रिसिएशन को डेबिट किया, फिर डेप्रिसिएशन को क्रेडिट किया, तो हम क्या करेंगे अभी, क्रेडिट करेंगे, मगर क्रेडिट में क्या लिखेंगे, क्रेडिट में हम लिखेंगे बाय, बोलो क्या लिखेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस, कितना, एक हजार। ये खत्म, ये बेटा खत्म हो जाएगा, सॉरी ये यहाँ पे आएगा, हम्म चलो यहाँ पे भी लिख देता हूँ वन थाउजेंड, ठीक है। ये हो गया खत्म। डेप्रिसिएशन सिंपल होता है, कुछ नहीं करना है। प्रोविजन नहीं होता तो यहाँ पे क्या लिखते हैं, to machinery by P and L, to machinery by P and L, to machinery by P and L. अभी डेप्रिसिएशन है तो क्या लिख रहे हैं, to provision by P and L, ठीक है।
अभी प्रोविजन में देखो क्या करना है। प्रोविजन आप देखो, प्रोविजन क्रेडिट होता है, डेप्रिसिएशन एक्सपेंस है डेबिट होता है, प्रोविजन हमेशा क्या होता है बेटा, क्रेडिट होता है। प्रोविजन का बैलेंस क्या रहेगा, क्रेडिट बैलेंस रहेगा। तो ये प्रोविजन आपका क्रेडिट में है, क्रेडिट में हम क्या लिखेंगे बोलो, by depreciation, by depreciation, by depreciation में कितना आएगा, एक हजार। बाय डेप्रिसिएशन में कितना आया, एक हजार। कोई दिक्कत है नहीं। यहां पे एक हजार मैंने लिखा। और अब यहां पे ध्यान दो, टू प्रोविजन ये हमने क्या किया, क्रेडिट किया। अब इस साल में प्रोविजन को लेकर और कोई एंट्री है क्या, नहीं, कोई एंट्री नहीं है। प्रोविजन में फिलहाल कोई एंट्री इसलिए नहीं होगी बेटा क्योंकि उसमें हम जमा करते जा रहे हैं। तो अब आपका एक हजार हो गया। At the end of year क्या करते हैं, बैलेंसिंग करते हैं। तो यहाँ पे कर लेते हैं टू बैलेंस कैरी डाउन। अब आप कहेंगे सर डेप्रीसिएशन में बैलेंसिंग क्यों नहीं किया? बेटा डेप्रीसिएशन में बैलेंसिंग नहीं होता है, उसको क्या है, एक्सपेंसेस जितने भी होते हैं ना उनको कहाँ भेज दिया जाता है, या तो ट्रेडिंग में भेज दिया जाता है या पी एंड एल में भेज दिया जाता है। तो इसको पी एंड एल में भेज दिया, ठीक है ना। एक्सपेंसेस सारे ऐसे ही होते हैं, एक्सपेंस हो गया, इनकम हो गया, उनको कहाँ भेज दिया जाता है, ट्रेडिंग या पी एंड एल, ठीक है। ये नियम है, ये नियम मगर स्टार्टिंग में आपको जब लेजर सिखाया जाता है ना तब नहीं बताते हैं, इसलिए नहीं बताते हैं क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाएंगे, है ना। तो इसलिए वहां पे अभी फिर बैलेंसिंग चलने देते हैं। आगे चल के आपको सिखाया जाता है कि नहीं यार ये इसमें से कौन सी चीज़ ट्रेडिंग में जाएगी और कौन सी पी एंड एल में जाएगी। अभी उसको उस पर मत जाओ, अभी कंफ्यूज हो जाओगे आप लोग। तो ये देखो अभी मैं क्या कह रहा हूँ, यहाँ पे ध्यान दो, बाय डेप्रिसिएशन किया एक हज़ार, ठीक है, और यहाँ पे मैंने कर दिया बैलेंस। बैलेंस में अब हमारे पास प्रोविजन का बैलेंस है, कितना बैलेंस है बोलो, एक हज़ार रुपये बेटा हमारे पास अभी बैलेंस है, एक हज़ार रुपये हमारे पास कौन सा बैलेंस है, क्रेडिट बैलेंस है। अब यहाँ पे आ जाओ, अगले साल में मैं लेके आता हूँ, है ना, बिगिनिंग ऑफ सेकेंड ईयर, ये मैं लेके आ गया बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। हमारे पास प्रोविजन का बैलेंस है कितना, एक हजार रुपये, ठीक है। अभी अगले साल क्या हुआ, फिर से ये प्रोविजन आया, फिर से ये प्रोविजन हुआ ना, डेप्रिसिएशन टू प्रोविजन, तो फिर से प्रोविजन हुआ, तो फिर से हमने क्या लिख दिया, बाय, देखो ऑपोजिट में क्या है, डेप्रिसिएशन। समझ में आ रहा है, ये क्रेडिट में है तो क्रेडिट में लिखेंगे, क्या लिखेंगे, जो ऑपोजिट में, ऑपोजिट में क्या है, डेप्रिसिएशन है, तो ये लिख दिया मैंने डेप्रिसिएशन, ठीक है, कितना, एक हजार। कब कर रहे हैं ये, एंड ऑफ सेकेंड ईयर।
ठीक है, और यहाँ पे end of second year balancing करना है और कुछ तो है नहीं, टू बैलेंस कैरी डाउन, एक हज़ार पहले का था, एक हज़ार ये हो गया, कुल मिला के कितना हो गया दो हज़ार। टोटल कीजिए ये दो हज़ार, ठीक है, इसका भी टोटल कीजिए ये दो हज़ार, क्लियर है। अब आ जाओ again beginning of third year, ठीक है, कितना बाय बैलेंस ब्रॉड डाउन, अभी हमारा बैलेंस है दो हज़ार। फिर end of third year, end of third year, फिर क्या किया हमने depreciation किया, देख लो यहाँ पे ये फिर से depreciation हो गया, बाय depreciation कितना हो गया एक हज़ार, ठीक है। अभी प्रोविजन पे फोकस करो, depreciation को देखते हैं। तो ये हो गया फिर से depreciation. अभी उसी दिन क्या हुआ, end, end of third year ही हमने क्या किया, मशीन बेच दी। तो उसी वक्त आप depreciation को क्या कर रहे हैं, प्रोविजन फॉर depreciation को डेबिट कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या करना है, अभी आपने क्या किया, क्रेडिट किया है ना, तीन बार क्रेडिट किया, एक बार क्रेडिट, दो बार क्रेडिट, तीन बार क्रेडिट, देख लो ये बाय depreciation एक बार, ये बाय depreciation दो बार, बाय depreciation तीन बार। ऐसा करते करते अब depreciation में प्रोविजन फॉर depreciation में हो गया है दो और एक तीन हजार। अब क्या करेंगे कि अब प्रोविजन फॉर depreciation को कर रहे हैं डेबिट, तो डेबिट कितना कर रहे हैं तीन हजार। तो हम यहाँ पे करेंगे एंड ऑफ थर्ड ईयर की बात है ये, और कभी की नहीं है। टू, देखो क्या लिखा है ऑपोजिट में, मशीनरी, तो टू मशीनरी कितना तीन हजार, बस हो गया खत्म, कुछ नहीं बचा। तीन हजार डेबिट में, तीन हजार क्रेडिट में, खत्म, Provision for depreciation खत्म। ध्यान देना क्या किया हमने, हमने कुल मिला के depreciation एक्यूमुलेट करते गए, जमा करते गए, ठीक है। जैसे जैसे depreciation करते गए प्रोविजन फॉर depreciation में जमा करते जाएंगे, ठीक है। और फिर जब मशीनरी को बेचने का वक्त आएगा तो इकट्ठा वो प्रोविजन फॉर depreciation हम मशीनरी में से घटा देंगे। और आप देख रहे हैं कि प्रोविजन फॉर depreciation खत्म हो गया क्योंकि मशीनरी खत्म हो गई। मशीनरी है तो प्रोविजन फॉर depreciation है, मशीनरी नहीं है तो प्रोविजन फॉर depreciation नहीं है। क्योंकि प्रोविजन है क्या, प्रोविजन आपका इकट्ठा किया हुआ depreciation है। जब मशीनरी आप बेच देते हो तो वो इकट्ठा आप घटा देते हो, बात खत्म हो जाती है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे अभी डेप्रिसिएशन अकाउंट पे मैं आ जाता हूं तो उसमें कुछ नहीं करना है, हर साल वही करेंगे हम। ये एंड ऑफ सेकेंड ईयर क्या करना है, टू प्रोविजन फिर से किया हमने, कितना एक हजार, ठीक है।
एंड ऑफ सेकेंड ईयर फिर से किया हमने, कहाँ ट्रांसफ़र कर दिया, पी एंड एल में एक हज़ार, ये लो ख़त्म है यहाँ पे। फिर से थर्ड ईयर के एंड में टू प्रोविजन फिर से किया, कितना, एक हज़ार। एंड ऑफ थर्ड ईयर फिर से कहाँ भेज दिया, पी एंड एल में भेज दिया। ये बड़ा इजी है, डेप्रिसिएशन अकाउंट में कुछ नहीं है, आम तौर पे पूछा भी नहीं जाता है। क्यों? क्योंकि आपने करना क्या है, बार बार वही वही प्रोसेस, वही वही प्रोसेस, है ना। Provision P and L, provision P and L, provision P and L, simple होगा तो machinery P and L, machinery P and L, machinery P and L, कुछ भी नहीं है। प्रोविजन समझ में आया है ना। प्रोविजन में क्या किया, एक बार पूरी कहानी मैं आपको एक बार रिपीट कर देता हूँ, पूरा एक बार रिवाइज कर लेते हैं ताकि आपको कहीं कोई कंफ्यूजन ना रह जाए, ठीक है। इसलिए मैंने क्वेश्चन यहाँ पे नहीं किया, मैंने यहाँ पे कंसेप्ट पे फोकस किया। तो मैं यहीं पे खत्म कर देता हूँ, बेटर है आप एक बार इस लेक्चर को दोबारा देखो, फिर हम अगले लेक्चर पे आएंगे और इसको देखेंगे, ठीक है। खत्म करें यहीं पे। तो इसको आप पूरा एक बार खुद से समझने की कोशिश करो और अगले लेक्चर में मैं स्टार्ट करने से पहले रिवाइज करूंगा, वो बेटर रहेगा। चलो बाय बाय।